अध्यक्ष रविंदर राना जी, अमारे दोनों पूरव उपमुख्य मंत्री, दोनों पूरव स्पीकर रहे डॉक्टर निर्मल सिंग जी, कविंदर गुपता जी, पार्टी के मेरे सेयोगी और सह परभारी शिरी शुष सूच जी, पार्टी के बहुत वरिष्ट नेता और ज जम्मु कुश्मीर के बहुत वरिष्ट नेता, जिनका जम्मु कुश्मीर की रायनीती पर बहुत बड़ी चाप है, जिनोंने जम्मु कुश्मीर को एक आवाज भी दी है, शिरी दविंदर सिंग रहना जी, तीन बार विधायक रहे हैं, दो बार MLC के नाते, एक बार विधायक के नाते, वहाँ के बहुत वरिष्ट नेता हैं, इससे पहले नेशनल कॉन्फरेंस में लगबग तीन दशक तक काम किया है, और नेशनल कॉन्फरेंस में दो स्टेट्स हैं, जम्मु और कश्मीर, जो जम्मु स्टेट है, जम्मु प्रविजन जिसको वो बोलते हैं, उसके अध्यक्ष हैं, और पिछले दिनों जम्मु डेक्लारेशन, जम्मु के कई मुद्दों को इन्होंने बड़ी बेकूबी से उठाया, आज भारती जनता पार्टी के आंगन में आए हैं, पार्टी के सदस्यता लेने के लिए, और संजे मियुक जी और अनिल बुलूनी जी ने आज का ये अयोजन रखा है, अभी उनको सदस्यता पार्टी के वरिष्ट नेता दर्मिंदर परधान जी और अर्दीपूरी जी उनको पठका डालकार और उनके सदस्यता पठ्ची दे करेंगे, मैं भारती जन्ता पार्टी की ओर से उनका स्वागत करता हूँ, दोइंदर राना जी ने जम्मु के एक-एक गाउं में, जम्मु कुश्मिर के एक-एक मंडल में, एक-एक कस्वे में जाकर लोगों को सुना है, लोगों के साथ संबंद बनाया है, उनकी एक-एक कुशे दे, रक्षा में जाकर लोगों के साथ आप सापका परीचे है ही, जम्मु कुश्मिर से सांसद हैं, और पार्टी के बहुत वरिष्ट नेता हैं, कैबिनेट मिनिस्टर हैं, और डॉप साब अभी एक परधान मंत्री जी के कारिकरम में थे, इसलिए हम सब लोगों ने उसका इंतजार किया, मैं परीचे करा रहा था दविंदर जी का, बहुत बड़ा योगदान वहां की लोकल पॉलिटिक्स और उसके लिए काम किया है, दूसरा परीचे में करा रहा हूँ, सुर्जी सिंग सलाथिया जी, सलाथिया जी, दो टरम लेजिस्टेटर रहे हैं, जम्म कुश्मीर के कैबिनेट मिनिस्टर रहे हैं, बहुत वरिष्ट नेता हैं, सामबा के मूलता रहने वाले हैं, और वहां NC को ये चलाने वाली जो दो बड़ी शक्षिते आज यहां बैटी हैं, मैं दोनों का स्वागत करता हूँ, और विंती करता हूँ, संजे जी से, संजे पलूनी जी से की अगली कारवाई शुरू करें, मेरा माननिय धर्मेंद प्रधान जी, हर्दीप पूरी जी और जितेन जी सिंग जी से आग्र होगा, कि आप संजुक्त रूप से श्री देविन सिंग राना जी को सदस्ता प्रपत्र देकर पार्टी की सदस्ता गरना, स्री सूर्जी सिंग सलाथिया जी को भी, कि आप अग्यों अग्यों प्रॉम्ध एंग्यों जी जी ते ने बुट के दी जी को अग्यों, गें उलते एंगल के ने जी तो, कर दो लग मRIश झाली पर इप प्रोपने कर दो अजया है हाई है आर दिए उड़ एक फट्ना नवार लOC लग वर प्रोप्रिव में और रिए सबस्राइब सिर्ड़ लग रवार अप्रवाब नाशित नहीं तो जान दोड़ नहीं, आफ राज़ में ठाभगों, अपार्व उस्पारी सुलिखना। जिस जाज़ा इंड़ां के साथ हां कर दोड़े हिसां रख जुशना हैं जुशना हैं तुम्हें जाज़न पे सिस्हां मापन लॉआ नहीं कर दो कर दो कर दो मेरा सादर अनुरोध होगा अपने केंद्रिय मंत्री माननिय दॉक्टर जीतेंद्र सिंग जी से कि आज अपने बीच जो नए सदस्य शामिल हुए है उसका सब्दों के माध्यम से अभी बादन करें माननिय दॉक्टर जी दॉक्टर जी राश्ट्री महा मंत्री तरुन्चुग जी जमो किश्मीर परदेश के से परवारी आशिश सूद जी हमारे जमो किश्मीर के परदेश अध्यक्ष दरुन्दर नैना जी पूर उपमुख्य मंत्री डॉक्टर निर्मल सिंग जी कुविंदर गुपता जी लोग सभावें मेरे सांसत साथी जोगल किशोर जी सबसे पहले तो अभी नंदन है सौागत है इस परिवार में दो और सदसे आज जुड रहे हैं डेविंदर सिंग जी और सुजीद सिंग जी जिस परकार पिछले साथ आठ वर्षों में परदान मंत्री जी ने जमो किश्मीर को प्रात्मिक्ता दी है और आपको समर्ण होगा कि परदान मंत्री बनने के तुरंत बात उनके आरंभिक व्यक्तवियों में एक वार कहा गया था कि देश के वो शेत्र वो हिस्से जो राजर जो कहीं ना कहीं मुख धारा से छूड गए या पिछली सरकारों की कुताई के कारण प्रासमिता में नहीं आए उनको विक्सित करके विक्सित शित्रों के साथ जोड़ा जाएगा भले पूर उतर हो भले जिवो किश्मीर हो और उस दिन से लेकर के आज तक हम ये भी कैसे भूल सकते हैं कि जो सर्व प्रसम दिपावली हुई है छबीस अक्तूबर दो हजार चौदा को कि आप तो समझछकते हैं कि भारतीय समाज में पहली दिपावली का कितना महत्व रहता है भले वो विवाह के बाद हो भले किसी शुबकार्य के बाद हो और यहां ये पहली बार हम देख रहे थे के परधान मंतरी बनने के बाद अपनी सर्व प्रथम दिपावली उन्होंने किश्मीर घाटी में जाकर के बाड़ ग्रस लोगों के बीश में विताई उस दिन से लेकर के आज तक मोधी जी के नित्रित में जो नवीन भारत न्यू इंडिया की विकास यात्रा चल रही है उसमें जमो किश्मीर को प्राथविक्ता दी गई यदि करोना काल को छोड़ दिया जाए तो मुझे नहीं लगता कि कोई ऐसा काल खंट गुजरा है जब द तीनों शेत्रों को टच करना चाहता हूं एक ही दिन में उनका प्रवाश जम्मों में भी रहता श्री नगर में भी रहता और लेव भी यहीन न हो मोदी जी से प्रेडित होकर के जो उनकी प्रतिबंदता है और जो जो कोई भी राष्ट्रवाद और देश भक्ती को प्रतिबंद है उसके लिए स्वभाविक है कि वो इस परिवार का हिस्सा बने इसके उपरांत पांच शेगस दोहजार उनीज के बाद आदि ग्रह्मत पिश्री अमिर्शा जी ने एक नया संविधानिक एवन प्रशासनिक परिवर्तर लाकर के जम्मू किश्मीर को एक नई दिशा दी और उसको भारत की अथ्वार नमीन भारत की विकास यात्रा का एक अभिनांग बना दिया और साथ ही साथ हमारे राष्ट्रिय अध्यक्ष जे पी नडडा जी जो अध्यक्ष बने से कई बरस पहले तक प्रभारी रहे राष्ट्य महामंत्री के रूप में भी उनके बास जम्मू किश्मीर का दाईतों था परते एक कार्यकरता को भलीवानती परिचत हैं और उनके नेत्रित में करोना काल में भी कोई ऐसा दिन ना गुजरा जब वो जम्मू किश्मीर के कार्यकरताओं के साथ वी सी के माध्यम से या दूसरे ऑनलाइन माध्यम से संबोधित ना रहते और आज हमें गर्व है कि हम कार्यकरता हैं उस राजनेतिक दल के जो विश्व का सबसे बड़ा राजनेतिक दल है और उसके साथ हमारे दो और मित्र जुड रहे हैं एक सांकेतिक अवसर भी है ये जम्मु किश्मीर के उन सभी वासियों के लिए चाहे किसी भी संभाग से तालुक रखते हों क्योंकि संतुलित विकास और संतुलित प्रगती का जो संदेश मोदी जी के माध्यम से गया है उसका ये प्रतीक है क्या है हम सब जोड़ जाएं जैसे मोदी जी अक्सर कहते कि सबका साथ सबका विकास सबका विश्वास और सबका प्रियास और जम्मु किश्मीर को उनहां उसी डगर पर लाना उसको खड़े करना उसी शान और शौकत के साथ इसलिए सबका प्रियास अनिवारे हैं हमारे दो मित आज ये सिद्ध करके सारे जम्हो किश्मीर वासियों को कार्यकरताओं को राजनेतिक जीवन से जुड़े सभी को एक संदेश दिया है और मुझे विश्वास है कि आज हम सुतंतरता के 75 वर्ष से गुजर रहे हैं आने वाले सालों में जब भारत विश्व पटल पर प्रथम स खड़ा होगा जम्हो किश्मीर उसके मुकड के नूर के रूप में उजवल उजवल दूर से दिखाई देगा एक बार फिर से देवेंदर जी का और सुर्जीत जी का बहुत बहुत अभी रंतर मेरा विनमर निवेदन है मानने है केंद्रिय मंत्री और योरिस्ट नेता स्री घर्मेन पढ़ाईने से कि आपको संभूतित करें और अपने दोनों आविनम्तुकों का अभिबादन करें आज की इस पार्टी की जॉइनिंग प्रोग्राम में उपस्ती पार्टी के बरिष्ट नेता तथा केंद्रिय मंत्री आदर्ने डॉक्टर जी तिंद्र सिंग जी पार्टी के महामंत्री आदर्ने तरुन चूग जी जामुकास्मिर इकाई के अध्यक्षय रवींद्र जी दो बरिष्ट नेता डॉक्टर निर्मल शिंग जी कविंद्र गुपता जी जुगल किश्वर जी सहप्रभारी आशी सूद जी संजे मयूग जी तता आज जामुकास्मिर राजनिति को एक नया करवड देने के लिए हमारी पार्टी में जो दो दिगर्च नेताओं की चॉइनिंग हुई हमारी पार्टी में ऐसे मेरे मित्र जिनको मैं लंबे अर्शे से जानता था जो भी भार्टी राजनिति की विद्यारती रहेगा जेंड के को अध्यान करेगा ही और ऐसे ही मेरे कभी अध्यान में मैं इसे एक सक्सियत से परिशित हुआ था ऐसे आज हमारी पार्टी में जो जॉइन करें नेशनल कॉन्फरेंस छोड़के भारतिय जनता पार्टी में जो जॉइन करें इसे मित्र देवेंद्र राना जी सुर्जित सिंग सलाथिया जी यह अपने आप में यह दोनों की उपस्तिती पिछले कुछ बर्सों से जैसे डॉक्टर जीतेंद्र सिंग जी ने कहा भारतिय जनसंग की जमाने से भारतिय जनता पार्टी और देश की संविधान बनने की उपरांत संचद ने कई बार कई घटनाओं की साक्षी रहा है जमुकास्मिर की बिकास कैसे हो जमुकास्मिर की लगों की उर्नत कैसे हो उनकी जीवन ठीक कैसे हो इसकी उपर देश सदैव प्राथिमिंक्तस रखी है भारतिय जनता पार्टी और हमारी लोकोप्रिय परधान मंत्री नरेंदर मोदी जी अनेक आयाम से जेन के से जुड़े हैं उनकी विचारों से उनकी नेत्रुतों से आज सहमती जताते हुए मित्र देविंद्र नाना जी और सुर्जीत जी ने भारतिय जनता पार्टी में जॉइन किये आज धारा तिनसों सेत्र दो हजार उन्नीस अगस्ट पांच की उपरांद पिछले दो साल से अनेक काम हुए हैं और आज मैं मानता हूं उन सारे कामों में विश्वास रखते हुए देविंद्र जी और सुर्जीत जी की जॉइनिंग उस गती उस कामों की गती को उस विकास की प्रभा को जामु कस्मीर और भारत की और मजबूत एक स्तंब बनके दोनों खड़े रहेंगे मैं उनको पांटी में किंद्रे इकाई की ओर से और जामु कस्मीर इकाई की ओर से स्वागत करता हूं मेरा विनम्र निगेदन है जम्मु कस्मीर के लोग प्रियनेता और लंबे समय तक विधाये प्रोवेंशियल प्रेसेंट रह चुके नस्नल कॉंफेंस के स्री देवेंद्र सिंग राना जी से कि आप अपने सब्द रखें मानिये देवेंद्र सिंग राना जी मानिय दरविंदर प्रद्दान जी महामंत्ली मानिये टरुण चुक जी प्रदेश अध्यक्ष मानिये रविंदर गेना जी मानिये सांसद जमू पॉन्च पार्लिमेंटरी कॉंसिटरेंटरी मानिये जूगल जी साब का डिप्टी चीफ मिनिस्टर कविंदर गुपता जी और निर्मुल सिंग जी और सेह परबारी मानिये शीज सूच जी एक लंबा सफर है सियास्त का और उसके चलते एक ऐसा पड़ाव आया जहां मैंने एक जम्मू डेक्लिरेशन का एवान किया और एक कोशिश की कि एक जम्मू से पुलिटिकल नेरेटिव पूरे इंकलूसिव जम्मू कश्मीर के लिए बनाया जाए जो एक ऐसा नेरेटिव हो जो जम्मू से हो जो जम्मू का हो और पूरे जम्मू किश्मीर के लिए हो और इस नेरेटिव को जब मैंने एक शकल दी तो मैंने सभी दलों से बातचीत की उन से कहा कि इसमें अपना योगदान दें क्योंकि एक निशान एक विधान और एक पर्थान के बाद मैं यह समझता था जाती तोर पे कि एक पुलिटिकल नेरेटिव जो है वो जम्मू का होना चाहिए क्योंकि जम्मू के लोगों की अपनी एक आंक्शाएं हैं अपनी भावनाएं हैं उनकी अपनी कुछ तवक्कात हैं और उनको एक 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 एसास है कि शायद उनके साथ बदसलूकी हुई वो एक इसी एसास से कमतरी का शिकारत है और इसलिए हमने कोशिश की कि एक जम्मू डेकलिरेशन के माद्यम से जम्मू की आवाज बनाएं क्योंकि हमारा ये मानना था कि अगर जम्मू से आवाज निकलती है फ़र अन इंक्लूसिफ जम्मू और कश्मीर इसके चलते विबिन दलों से बात हुई सिवल सुसाइटी से बात हुई इंटिलेक्चुल से बात हुई और विरोध अभास भी हुआ कुछ लोगों ने इतराज किया मेरे इस वक्तत पे जमाद के अंदर भी कुछ इक्तलाफात हुए लेकिन भारती है जिनता बार्टी रविंदर रैना जी यहां बैठे हैं और मेरे और साथी जो यहां बैठे हैं जो कहीं न کہीं मेरे साथी रहे कहीं लेजिसलेटर में रहे कहीं कहीं रहे इन्होंने अपना युगदान देने के लिए और जब मैंने केंद्रे नेत्रेतर से भी यहां बात की अपने जम्मू डेकलरेशन के लिए they were very forthcoming on the जम्मू डेकलरेशन और मैं यह समझता हूं कि वक्त आ गया है कि जम्मू की एक आवाज होनी चाहिए जम्मू 2 should have a narrative for जम्मू and किश्मीर जम्मू also has the right to have a narrative for जम्मू and किश्मीर a political narrative after all the state was carved out by the dogras Maharajay Gulab Singh carved out the state and it was Janne Zorawar Singh, a dogra again who took the boundaries up to Tibet and this Jammu and किश्मीर was carved out by the dogras and there are sacrifices of the dogras dogras also must have a narrative, a political narrative on Jammu and किश्मीर it will be our endeavor and effort under the leadership of the Bharatiya Janta Party Prime Minister Modi Saab, Amin Shah Saab and all the political elite of the party to work to create a narrative and a place for Jammu in Jammu and किश्मीर and in the country and to strengthen the secular ethos there are people who want to weaken the ethos of Jammu and किश्मीर there are some people who are the perpetrators of the Dixon plan Jammu declaration, we feel, will defeat those who want the Dixon plan to succeed Dixon plan cannot succeed as long as we exist in Jammu and किश्मीर and we will not allow Dixon plan and their supporters to succeed and defeat people who stand for the country and have a nationalist approach We join the party with this in mind and we are sure that in the national interest the party will help us take forward the aspirations of the people of Jammu who feel relegated and have a sense of deprivation I thank Dharvinder Pradhanji and through you Nada sahab, Amit Shah sahab and the Prime Minister Modi sahab for giving us an opportunity and the President of the Pradesh, Ravinder Gainanji and Tarun Chug sahab and Sudh sahab for giving us an opportunity to be a part of this party and to work for the party and I'm sure we will contribute in a humble way as small workers of the party to strengthen the party and strengthen the party and strengthen the party and strengthen the party. the people of Jammu and Kashmir Mach peh Mach peh Mach peh Mach peh Uppasthytthththamare Jambu Kashmir ke pardhan juu Kishmir ke pardhan Arvinder Renah ji Member Parliament J ugul Kishore sihrmah ji Dr. Nirmil Singh sahab Suud sahab और किविंदर गुप्ता जी बड़े लंबा अर्सा है एक जमात में रहते हुए आज हमने पिछले 40-45 साल जो है सियासत में जम्मू कुश्मीर की स्पाल्टेक्स में अपना रोल अदा किया है और आज हम भारतिय जमता पार्ठी की मेंबर्शिप के लिए हम इस जमात में शामल हुए हैं मैं जोने पृद्धान जी आपका और माननिये हमारे भाई भाई जितिंदर डाक्टर जितिंदर सिंगी का और तमाम जो हमारे मानिये परधान मंत्री जी, गरे मंत्री जी और जेपी नडा साब मैं सब का और तरण सुख जी का सब का ब्याद शुक्र गजार हूँ कि उन्होंने हमें इस पार्टी में शामल किया और आप जो हम अपनी तरफ से पूरी कोशिश करेंगे कि किस तरीके से इस जमात को मजबूत किया जाए और किस तरीके से हम अपना जियनके में जमु कुश्मीर में जो मुश्कलात है उसको कैसे हल किया जाए उसके लिए हम बारपूर कोशिश करेंगे और बारपूर कोशिश करेंगे तो मैं ज्यादा ना कहते हुए जैसे दिवंदर सिंग राना जी ने ये कहा कि हम जमु डेकलरेशन की बात की है ये बात पिशले पांच साथ महिने से हमने इस बात पर काम करना शुरू किया था और यो लोग गुदी जीब हैं महां उन से भी बात की और बाकी पार्टी इसको भी आफर किया था कि हम सब अकिठे होके जमु की अवास बनें और जमु कश्मीर ये अवास जो है निकल के जाए और जमु कश्मीर के साथ जो इनसाफ किया जाए और हर तरीके से ऐसा काम किया जाए जिसमें से हम मानिये परधान मंत्री जी के और यहां के तमाम जो बीजेपी के नेता हैं इनके हाथों को मजबूत किया जाए करने के लिए बारपूर कोशिश करेंगे काम करेंगे बहुत बहुत शुक्रिया धन्यवाद जाहिं जम्मु कस्मीर के विशे पर लगातार संघर्स करने वाले हमारे लोग प्रिये माननीं प्रदेश अज्यत श्री रविंद्र रैनाजी से आग्रहोगा इस स्वाब्र गल साली समारों में अपना साधुबाद ग्यातित करें माननी रविंद्र रैनाजी कि देखिए बशी बहुत वह नेवार वहार माहद ये ञेंद्र सरकार में मंत्री भराथ ये जनत्र परट्वी के वर इसले ये श्रिमान्जा दरमेंfinder प्रधान जी परमाधर मीय denial vampires Yet karma परशी ये महामंत्री परमादर्निये तरुन्चुक साहब, स्रीमान डॉक्टर निर्मल सिंग जी, स्रीमान जुगल किशोर शर्मा साहब, स्रीमान कवेंदर गुपता जी, स्री आशी सूर्जी, संजे जी और यहां सभी जो मेरे दो सहयोगी जिनूने आज भरत ये जनता पाटी का द जनता पार्टी में शामिल होने पर हैदे से भधाई देता हूं और इन्हें धेरू शूप काम नहीं देता हूं, और मुझे विश्वास है कि आने वाले दिनों में हम सब मिलकर पूरे जमू कश्मीर में कारे करेंगे, और जो मिशन जमू कश्मीर के अंदर भरत ये जनता प होंगे, परचंड बहुमत के साथ जमू कश्मीर में भरत ये जनता पार्टी की सरकार बने, पचास से अधिक सीटे जीत का मिशन फिफ्टी प्लस को लेकर जो हम चले हैं, हम उसमें काम्याब होंगे, और जमू कश्मीर का अगला मुख्य मंतरी भरत ये जनता पार्टी का ब मैं इनका धन्यवाद करता हूं, और मुझे पूरा विश्वास है, हम मिलकर काम करेंगे, और इनके पार्टी में शामिल होने से पार्टी की ताकत और पूरे चमू कश्मीर में बढ़ी है, मैं ionsगे से आपका धन्यवाद भी करता हूं, और आपने वरिष्ट सयोगी साथियो का जो आज इस कारी क्रम में विशेश उपस्तित रहे श्रीमान धर्मेंदर परधान जी श्रीमान हर्दी पूरी जी और हमारे मानिये केंद्रिय मंत्री डॉक्टर जेटेंद्र सिंग जी महरेदे से आप सब का धन्यवाद करता हूं जो आपने विशेश समय निकाल के यहां आ बहुत धन्यवाद जाहिन जाइभाराई पत्रकार मित्रों को भी धन्यवाद कर लो आप को कि अ झाल झाल